नमस्कार जी, मैं संध्या। ये देखिए फ्रेंड्स, mere garden में बहुत अच्छी ब्लूमिंग हो रही है। कितने अच्छे अच्छे डहलिया के फ्लावर्स जो हैं वो खिल रहे हैं। पिटूनिया भी हैं, डायंथस भी हैं, सभी तरह के फ्लावर खिल रहे हैं। और अब तो ये छोटा वाला जो मिनिएचर सूरजमुखी होता है ये भी खिल रहा है। ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। और ये रोज़ में भी देखिए बर्ड बन रही हैं, खिल भी रहे हैं। और कुछ इस कलर का भी रोज़ मेरे पास है mere garden में, और जो खिल रहा है ये कुछ पर्पल टाइप का है ये। तो इसका पेटल का जो मतलब किस तरीके से मुड़ा हुआ है और किस तरह से इसमें डिज़ाइन बना हुआ है, ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। तो ये देखिए और क्या चल रहा है mere garden में, आज भी आप लोगों से शेयर करूँगी। कुछ मेरा garden इस तरीके से दिख रहा है जो कि गंदा गंदा सा दिख रहा है। तो इसको अब क्या है कि garden में अभी कुछ प्लांट की हैं प्रूनिंग हो रही है, कटाई छटाई हो रही है, कुछ की सूखी पत्तियाँ हटाई जा रही है, डेड हेडिंग हो रही है, सीड्स कलेक्ट हो रहे हैं, जो सीजनल प्लांट है उनके सीड्स भी कलेक्ट करती जा रही हूँ मैं। और इस समय कुछ गंदा सा मेरा garden इस तरीके से दिख रहा है। तो अब इसका मैं साफ़ सफाई जल्दी ही करूँगी। फ़िलहाल जो गर्मी के जो काम है प्लांट लगाने वगैरह के, सीडलिंग के या सैपलिंग्स लगाने के, तो वो काम तेज़ी के साथ मेरा चल रहा है। ये देखिए, और ये देखिए कितनी मैंने ये पत्तियाँ कलेक्ट करके रखी हुई हैं और दिखाती हूँ। इधर मैंने मिट्टी इकट्ठी करके रखी हुई है और ये इधर कंपोस्टिंग का काम भी चल रहा है। इधर पत्तियाँ मैंने इकट्ठी कर रखी हैं पत्तियों का खाद बनाने के लिए। तो ये देखिए, तो इस समय तो खैर जो garden है गंदा है, लेकिन काम भी उतनी ही तेज़ी से हो रहा है। बाकी इधर मैंने छोटी छोटी सैपलिंग लगाई हैं, कुछ कटिंग लगाई हैं, जो जैसे चल रहा है वैसे, मतलब इधर मैंने थोड़ा इधर छाया रहता है तो इस वजह से मैंने इधर रखा हुआ है। तो छोटी छोटी सी ये देखिए मैंने, मैं लाल वाला जो मैरीगोल्ड होता है जो गर्मियों में खिलता है, वो इतनी छोटी छोटी सी सैपलिंग हो गई हैं, तैयार हो गई, तो इसको मैं रिपोर्ट करते जा रही हूँ। क्या होता है कि जब ज़्यादा रूट हो जाती हैं, पौधा बड़ा हो जाता है तो रूट भी बड़ी ज़्यादा हो जाती हैं, तो उसको निकालने में टूटने उटने का डर रहता है। तो थोड़ा सा मैं सोच रही हूँ कि इसी में जो ये जितना बड़ा है ये, तो इतनी इस वाले लंबाई चौड़ाई में मैं इसको मतलब रिपोर्ट कर दूँ तो ये ठीक रहेगा। तो मैं देख रही हूँ कि ये मुड़ा उड़ा भी नहीं है, ना ही ये मुरझाया है, कुछ नहीं। ये देखिए बहुत अच्छे से चल रहे हैं। और उधर देख सकते हैं इस वाले गमले में, रुकिए मैं थोड़ा सा बड़ा करके दिखाती हूँ। ये देखिए, तो इसमें क्या है कि जो ये है, इसमें एक की रूट मुझे थोड़ा सा लगा कि डैमेज हो गई है, टूट गई है, तो मैंने इस पॉट में फिर दो लगा दिया कि एक चले ना चले, मतलब दो रहेंगे तो कोई एक तो चलेगा चलेगा, अगर दोनों चल जाएंगे तो कोई बात नहीं, चलते रहेंगे। अगर कोई दिक्कत परेशानी हुई तो निकाल के बाद में मैं इन्हें सेपरेट कर लूँगी। बाकी ये भी देखिए कोई वो मुरझाया वरझाया कुछ भी नहीं है, एकदम ठीक चल रहा है, बहुत बढ़िया से चल रहा है। और बाकी कल मैं नर्सरी गई थी तो एक ये पाम लेकर आई हूँ। ये पाम की कौन सी वैरायटी है मुझे नहीं पता है, लेकिन नर्सरी वाले भैया ने ये बताया कि ये जो इसका जो नीचे स्टेम होता है ये रेड कलर का होता है और पत्तियाँ जो होती है इसकी लश ग्रीन होती है। देख ही रहे हैं कितनी लश ग्रीन है। तो मैं एक प्लांट लेकर आई हूँ और इसी से मैं सोचूँगी, सोच रही हूँ कि कई सारे फिर बाद में प्लांट बना लूँगी जैसे जैसे इसकी ग्रोथ ज़्यादा होती जाएगी। तो मेरे पास पॉट भी हैं ये, ये देखिए किचन वेस्ट इसमें बन रहा है। खाली था तो मैं किचन वेस्ट बनाने लग गई। अब इस, इस लगभग लगभग ये बन भी गया होगा, तो मैं इसको खाली करके इसमें इसको रिपोर्ट कर दूँगी। तो ये देखिए और इसके लिए इतना बड़ा गमला पर्याप्त है। तो ये सब मेरा काम चल रहा है आज। बाकी ये देखिए नींबू के प्लांट में मैंने जो सैपलिंग सीडलिंग की थी तो इतनी बड़ी बड़ी सैपलिंग हो गई तो इनको मैं धीरे धीरे रिपोर्ट कर रही हूँ। जो कुछ इससे पहले मैंने दिखाया था सैपलिंग, इसमें से निकाल के मैंने इनको रिपोर्ट किया था। अब धीरे धीरे मैं रिपोर्ट करती रहूँगी जैसे जैसे मुझे टाइम मिलता जाएगा, क्योंकि इकट्ठा मैं रिपोर्ट कर भी नहीं पाऊँगी और इनकी जड़ें ज़्यादा हो जाएँगी तो फिर वो एक निकालो पौधा तो उसके साथ दो तीन आसपास के पौधे और उखड़ जाते हैं। तो अब पता नहीं फिर इसकी जड़ें डैमेज हो जाती है, जितना बड़ा प्लांट होता है उसको उतना ही रिस्क होता है रिपोर्टिंग करने में। और जितना छोटा प्लांट होता है मेरे हिसाब से उसको मतलब वो उतना ही ईज़िली जल्दी से अपने आप को इस्टेब्लिश कर लेता है किसी नए पॉट में। तो मैं सोच रही हूँ कि इतना छोटा छोटा सा मैं इसको अब रिपोर्ट करना स्टार्ट ही कर दूँ। कर, कर दूँ क्या, मैंने कर ही दिया है। तो ये देखिए ये हो गए हैं। और बाकी इस वाले देखिए ये हबिस्कस का प्लांट है, इसमें कितने सारे प्लांट चल रहे हैं। ये नीम, ये क्या कहते हैं, टमाटर का प्लांट, इसमें तो फूल भी आने लग गए, मैंने इनको रिपोर्ट भी नहीं किया। अब मैं सोच रही हूँ इनको इसी में रहने दूँगी। तो ये देखिए छोटे छोटे से हैं, ये सब चल रहे हैं। और इसमें कुछ एक ये प्लांट भी लगा हुआ है, वो छोटे वाले मैरीगोल्ड का प्लांट है, तो ये इतना बड़ा हो गया ये, अब इसमें भी बर्ड आने लगे। तो मैंने इसको रिपोर्ट भी नहीं किया, इसी में चल रहा है, मैं इसी में चलने दूँगी, मैं नहीं निकालूंगी इसको। बाकी पेपर फ्लावर देखिए, ये भी बहुत अच्छे से खिल रहे हैं। बाकी छोटे वाले जो ये हैं पेंजी, इसकी मैंने बहुत सारे सीड भी कलेक्ट कर लिए हैं। डेली में देखती रहती हूँ, जहाँ जहाँ इसकी जो सीड पॉट होते हैं वो हल्के से जहाँ चिटके होते हैं वहाँ से मैं उनको फिर हार्वेस्ट कर लेती हूँ। तो ये भी बहुत अच्छे से अभी भी चल रहे हैं और सीड पॉट इनमें बनते ही जा रहा है। बाकी इधर भी ये सीजनल प्लांट जो हैं अच्छे से ब्लूमिंग कर रहे हैं, ये बहुत अच्छे से ब्लूमिंग कर रहे हैं। ये देखिए सब अच्छे से चल रहे हैं। ये मैंने कटिंग से लगाया था, इसका मदर प्लांट तो ख़राब हो गया। नीचे इंडोर सॉरी जो एंट्रेंस गेट होता है वहाँ पे मैंने हैंगिंग पॉट में लगा रखा था। तो मैं अभी कुछ दिन के लिए किसी फैमिली को ओकेज़न में गई थी, तो उसे पानी ना डाल पाने के कारण वो ख़राब हो गया, लेकिन उससे पहले मैं इसका कटिंग मैंने लगा दिया था। तो ये प्लांट देखिए कितना अच्छा बंच में खिल रहा है। और बाकी जो मैंने प्रूनिंग की थी तो इसमें ये देखिए लीफ वगैरह आ रही है, एक जोरा का प्लांट है ये। और ये देखिए ये मिनी एक जोरा का प्लांट है, इसमें भी काफ़ी अच्छी लीफ आ रही है। और बाकी सदाबहार का प्लांट है, पिछले साल का मेरा है ये सदाबहार का प्लांट, तो इसमें भी अब मैंने खाद वगैरह अच्छा से दे दिया तो ये भी ब्लूमिंग करने लगा है। और कितने मैंने सीड रखे हुए हैं तो सीड को भी मुझे ग्रो करना भी बाकी है। तो खैर अभी मेरे पास टाइम है, मैं सीड को ग्रो कर सकती हूँ। तो आजकल में मैं सीड को ग्रो कर दूँगी, तो क्योंकि ये तो सदाबहार होता है, किसी भी टाइम में भी इसका सीड लगा ग्रो कर सकते हैं। तो मैं किसी आज मैं सोच रही हूँ कि इसका सीड को मैं फिर ग्रो कर दूँगी। ये भी है और भी तरीके के मेरे पास सदाबहार के मतलब बीज हैं, तो वो मैंने सब कलेक्ट करके रखे हुए पिछले साल के, तो उनको मैं ग्रो करूँगी।
बाकी एक सदाबहार का एक कलर एक इस तरीके का है, ये पिंक पिंक सा है। तो ये भी इसकी भी कटाई छटाई हल्की हल्की प्रूनिंग मैंने कर दी है, इसमें गोबर की खाद वगैरह मैंने डाल दिया है तो ये भी ब्लूम करना स्टार्ट कर दिया है। बाकी ये अपने आप एक वाइट कलर का ये उग, उग आया था, ये देखिए। तो इसको मैं इसी में रहने दूँगी और ये इसी में चलता रहेगा। एक ये है, एक वाइट कलर का ये है, ये तो ये सब इसी में चलते रहेंगे। बाकी ये मधुकामिनी का है तो ये भी देखिए ब्लूम करने लग गए हैं, ये देखिए। और बाकी ये सीड पॉट भी बना हुआ है, तो इसको निकाल कर कहीं भी आप ग्रो कर सकते हैं, ये देखिए। और इसकी भी ग्रोथ अच्छी चल रही है, यहाँ ऊपर से देख सकते हैं इसकी भी ग्रोथ अच्छी चल रही है। मेरे garden में डहलिया के तो कई सारे कलर निकल के आ ही रहे हैं प्लांट के, तो फूलों के। तो एक इस ये कलर भी देखिए निकल के आया हुआ है, ये ये कुछ पर्पल टाइप में है। एक ये कलर इसकी स्टेम से ही पता चल जा रहा है, ये देखिए इसकी स्टेम भी इसी कलर की है। और बाकी एक उस कलर का भी, उसी कलर में एक ये भी है, ये भी इसका भी कलर वैसे ही निकल कर आने वाला है, क्योंकि ये ना वैसे ही दिख रहा है या लाइट में, थोड़ा लाइट में लग रहा है कि ये थोड़ा लाइट कलर में आएगा निकल के, पर्पल में ही। बाकी ये मिनिएचर हिबिस्कस था, तो इसकी मैंने कटाई छटाई अच्छे से कर दी थी, तो इसमें बहुत सारी ढेर बड बन रही है और डेली एक फूल खिलता है। आज नहीं खिला है, बाकी ये बड बनी हुई है, बाकी छोटी छोटी बड ये बहुत सारी बन रही है, तो ये भी प्लांट मेरा अच्छा चल रहा है। बाकी ये बिगोनिया, इसका तो क्या ही कहे, ये देखिए पूरे फुल ब्लूमिंग पे, ब्लूमिंग पे है ये, ये पूरा कवर कर रखा है। और दिखाती हूँ मैं आप लोगों को, ये देखिए बिगोनिया, ये देखिए ये कितनी अच्छी ब्लूमिंग कर रहे हैं ये, और इसकी तो बात ही निराली है। ये देखिए कितना अच्छा, मैंने मैंने इसके सूखे फ्लावर भी मैंने नहीं हटाए हैं, ये अपने आप ही मतलब खिलते हैं और इसका टाइम पीरियड जब हो जाता है ये स्पेंड होते हैं और अपने आप ही झड़ जाते हैं। तो ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये। बाकी इस तरीके के मैरीगोल्ड कई पॉट में अपने आप ही निकल आए हैं, सीड्स गिरे होंगे तो ये अपने आप निकल गए हैं, तो लेकिन मैं इनको हटाऊंगी नहीं, मतलब इसको फेंकूंगी नहीं, हो सकेगा तो मैं किसी और पॉट में इसको रिपोर्ट कर दूँगी। और बाकी पर्सलेन पोर्चुलाका मैंने ये ग्रो कर दिए हैं और भी पॉट में मैंने ग्रो किए हुए हैं। फ़िलहाल ये तीन मेरे सामने दिखे तो मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। तो कई सारे पॉट में मैंने ऐसे लगा रखे क्योंकि अब इनका ही टाइम आने वाला है। ये तो आपने अगर ग्रो किया है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं किया है तो आप भी कर लीजिए, ये बहुत अच्छा टाइम है। और इनको पानी भी कम चाहिए, कम केयर भी मांगते हैं और fertilizer भी मतलब ना के बराबर ही चाहिए, कोई डिजीज़ वगैरह की भी प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, मिली बग वगैरह जब किसी आसपास के प्लांट में लगे होते हैं तो ही इनमें आ जाते हैं, लगते हैं, नहीं तो इसमें कोई और भी डिजीज़ या कोई फंगस का अटैक या कुछ ऐसा नहीं है। बस मरेगा तो ये ज़्यादा पानी की वजह से मरेगा, कम, बाकी ये कम पानी में भी और कम केयर में भी अच्छे से चलता रहता है। कहने का मतलब है कि लो मेंटेनेंस प्लांट है ये, तो आप ग्रो कर सकते हैं, कहीं से भी मिल जाए, ज़रा से भी स्टेम लाइए और इसे मिट्टी में ऐसे रख भी देंगे तो भी वो ईजिली चल पड़ता है। बाकी नींबू के प्लांट में एक इससे पहले की वीडियो में मैंने कभी आपको दिखाया था कि उसमें मैंने कोलियस के कटिंग ग्रो ग्रो किए हुए थे, तो इधर के कोलियस के कटिंग मैंने बहुत सारे रिपोर्ट कर दिए हैं, अभी इधर के बाकी हैं। तो अभी इन्हीं का सीज़न आने वाला है। garden में फूल अगर कम रहते हैं तो कई सारे कलर के कोलियस के प्लांट अगर आप लगा लेते हैं तो वो garden में बहुत अच्छा कलर बिखेरने में हेल्प करते हैं। तो आप चाहे तो इस समय कोलियस की भी कटिंग लगा सकते हैं।
बाकी हैंगिंग प्लांटर में इस तरह के साइप्रस जो है, ये फर्न है इस टाइप में तो इसको भी आप लगा सकते हैं। मैं एक लेकर आई थी वहाँ से, बनारस से मतलब एक प्लांट लेकर आई थी, पूरा एक पौधा। तो उसमें से मैंने कई सारे बनाए हैं। ये बनाए हैं, एक ये बनाए हैं, ये छोटे से पॉट पे लगा हुआ है, ये देखिए, ये ये लगा रखा है मैंने। एक ये हैंगिंग प्लांटर में लगा रखा है जो कि बहुत अच्छा चल रहा है, और एक ये हैंगिंग प्लांटर में लगा रखा है जो कि बहुत अच्छा चल रहा है। बाकी इस समय वाइंडिंग जू भी लगा सकते हैं। इसमें लगा हुआ था, लेकिन एक एज होने के बाद वो लैगी लैगी से प्लांट हो गए थे तो उनको हटा दिया था मैंने। छोटी छोटी सी कटिंग मैंने इसमें ग्रो कर दी, तो ये भी अच्छा, काफ़ी अच्छा घना हो रहा है और ये पॉट को इसने काफ़ी कवर कर लिया है। तो जल्दी से ही ये पॉट को पूरी तरह से कवर कर लेने वाला है, क्योंकि अब ये इन्हीं का मौसम है। तो ऐसे मैंने एंट्रेंस गेट पे भी लगा रखा है, उसने तो पूरा पॉट ही कवर कर लिया, पूरा पॉट दिखता ही नहीं है। तो जल्दी से ये भी उसी की तरह बन जाएगा, जो कि बहुत खूबसूरत लगेगा अपने आप को में। तो फ्रेंड्स, वीडियो बहुत लंबी हो रही है और कुछ इस तरीके से मेरा garden दिख रहा है और इन्हीं खूबसूरत फूलों के साथ आज की वीडियो को मैं एंड करना चाहूँगी। और गर्मी का जो काम है वो तेज़ी से चल रहा है, तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट करिएगा। मेरे चैनल पर नए होंगे तो SUBSCRIBE करिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल स्क्रीन पे आप लोगों को जल्द से जल्द मिल सके। तो इसी तरह इसी तरह अपने इन्वायरमेंट को क्लीन रखिए, ग्रीन बनाइए। मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।